नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा।
और मैं हूं आपके साथ कावेंद्र चौहान। एक नेता एक पार्टी को छोड़कर दूसरी पार्टी में जाता है और दूसरी पार्टी में जाने के बाद अपनी पहली पार्टी के बड़े नेता को एक चेतावनी देता है, कहता है अगर पचास हजार वोटों से नहीं हराया तो राजनीति छोड़ दूंगा। आज हम बात कर रहे हैं बंगाल चुनाव की। बंगाल चुनाव की रणभूमि पूरी तरीके से सजकर तैयार है। सीधा मुकाबला है टीएमसी और बीजेपी का। इस मुकाबले में जो डेली जो नई नई तस्वीरें आ रही हैं वो अपने आप में बहुत दिलचस्प लगती है, क्योंकि मसाला जो है शांत नहीं हो रहा।
हम्म।
जैसे दिल्ली के चुनावों में हम देखते हैं कि चीजें जो है वो थोड़ी सामान्य रहती है, लेकिन बंगाल के चुनाव में हिंसा है, यहाँ पर पार्टी में फेरबदल है, तमाम चीजें हैं, ये चीजें निकल कर सामने आती है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
बंगाल चुनाव पर क्या कहेंगे आप?
बिल्कुल। बिल्कुल, जिस तरीके से आपने बताया बंगाल में चुनाव होने हैं, ऐसे में सियासत की जो उठक पटक है वो यहाँ पर लगातार देखने को मिल रही है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये हो जाता है कि शुभेंदु अधिकारी टीएमसी छोड़कर बीजेपी में शामिल हुए हैं, ऐसे में उन्होंने यहाँ पर रैली की तो बीजेपी कार्यकर्ताओं की तरफ से यहाँ पर गोली मारो के नारे भी लगाए गए हैं। फिलहाल उनकी तो गिरफ्तारी हो गई है यहाँ पर, लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये हो जाता है कि टीएमसी अपनी इज्जत बचाने का पूरा प्रयास कर रही है, चुनाव में मैदान में इस तरीके से उतरने का प्रयास किया जा रहा है कि बस जीत उन्हीं की हो, लेकिन बीजेपी भी पीछे नहीं हट रही है। बीजेपी भी लगातार पूरी कोशिश कर रही है कि किसी भी कीमत पर, अ, पश्चिम बंगाल में व्यवस्था वहां पर अपनी उन्हें कायम करनी है, पार्टी को जीत वहां पर दिलानी है बड़ी बहुमत से। लेकिन ऐसे में अगर ममता बनर्जी की हम बात करते हैं तो ममता बनर्जी की जो पार्टी है उनके कई ऐसे नेता हैं जो अभी भी अपनी पार्टी से इस्तीफा दे रहे हैं और बीजेपी में शामिल हो रहे हैं। तो कहीं ना कहीं कावेंद्र ये कहा जा सकता है कि ममता बनर्जी के जो अपने पक्ष के लोग हैं वो ही उनका साथ छोड़ के जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं उनको घाटा तो जरूर साबित होगा इस बार।
जी बिल्कुल, एक मजबूत पार्टी, एक मजबूत नेता, उसके लोग इस तरीके से इस्तीफा देकर दूसरी जगह जा रहे हैं। इसके पीछे वजह जो है वो सीधे सीधे देखें, बात तो सीधे नहीं हो रही है, इनडायरेक्टली जो बात हो रही है वो बात हो रही है अमित शाह की।
जी। हम्म।
अमित शाह रणनीतिकार, उनकी बात हो रही है।
जी।
बताया जा रहा है कि इसके पीछे जो पूरा जो ब्लूप्रिंट तैयार कर रहे हैं, पूरी जो जो चाल, जो विसात जो फैली हुई है, उस पर जो चाल चल रहे हैं, वो भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता और हमारे देश के गृह मंत्री अमित शाह का नाम आ रहा है।
हम्म।
लेकिन अमित शाह जहां जहां गए, जिस राज्य में गए हैं, वहां पार्टी को जीत दिलाने में उन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
उनका, आप उनकी बाकी चीजों पर प्रश्न चिन्ह उठा सकते हैं, लेकिन उनकी राजनीतिक समझ पर, राजनीतिक समझ पर मेरे हिसाब से गृह मंत्री अमित शाह के सामने कोई टिकता नहीं है।
हम्म।
नंदीग्राम सीट की बात करते हैं। नंदीग्राम सीट से ममता बनर्जी चुनाव लड़ने वाली हैं, लेकिन ऐन वक्त पर शुभेंदु अधिकारी, बड़े नेता, इधर से पाला बदलकर इधर आ जाते हैं और शुभेंदु अधिकारी को उतार दिया है ममता बनर्जी के खिलाफ। ये पूरा खेल समझिए, ये कितना बड़ा खेल है। ममता बनर्जी पर सीधे चोट करने की कोशिश की है उन्हीं के पार्टी के बड़े नेता के द्वारा, क्योंकि शुभेंदु अधिकारी का जो वहां पर वोट बैंक है, जो उनकी जो पूरा वर्चस्व है, वो उनका खुद का है।
जी। हम्म।
अगर वो वहां से पाला बदल के बीजेपी में चले जाते हैं तो उनके समर्थक भी अब बीजेपी में आ चुके हैं।
हम्म।
ऐसे में चुनौती देना आसान है।
हम्म।
हालांकि वो टीएमसी का नाम तो जरूर सर पर लिए हुए थे, पहले उन पर टीएमसी का हाथ था, लेकिन अब बीजेपी का हाथ है। बीजेपी देश की, दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है। अब ऐसे में इतनी बड़ी पार्टी का जब हाथ आ जाता है तो सीएम को हराना मुश्किल नहीं लगता, लेकिन हो सकता है।
हम्म। बिल्कुल मुश्किल तो नहीं लगता, लेकिन हो सकता है, क्योंकि शुभेंदु अधिकारी ने इस बात का भी जिक्र किया है कि पचास हजार वोट कम से कम उनको हराऊंगा और ऐसे में अगर उनसे कम वोट आते हैं तो राजनीति छोड़ दूंगा, अगर वो नहीं जीत पाते हैं तो वो राजनीति छोड़ देंगे। जब इतना बड़ा ऐलान कोई नेता करता है तो उसके पीछे कुछ ना कुछ सोच होती है, कुछ ना कुछ एक कॉन्फिडेंस लेवल होता है। उनका कॉन्फिडेंस जो लेवल है वो इतना बिल्डअप हो चुका है कि वो इतनी बड़ी चुनौती दे रहे हैं, वो भी मुख्यमंत्री को। तो सबसे बड़ी बात ये हो जाती है कि जब बीजेपी का हाथ अपने सिर के ऊपर है और जो कितनी बड़ी पार्टी है, आपने जिस तरीके से अभी अमित शाह जी की बात की तो अमित शाह जी जिस तरीके से चाणक्य माने जाते हैं बीजेपी के, उनकी कई रैली हो चुकी है बंगाल में, ऐसे में आने वाले समय में भी अभी और रैली की जाएंगी।
बिल्कुल
लेकिन जिस तरीके से पूरी व्यवस्था एक सुचारू रूप से वहां पर तैयार की जा रही है कि बंगाल में टीएमसी को खदेड़ना है और बीजेपी को लाना है, उसके लिए पूरी व्यवस्था की गई है। और सबसे बड़ी बात तो ये हो जाती है कि जब अपने घर के ही लोग छोड़ छोड़ के जा रहे हैं पार्टी में, तो कहीं ना कहीं ममता बनर्जी को घाटा तो बहुत बड़ा हो रहा है, क्योंकि उनके अपने लोग जो ममता बनर्जी के बारे में हर एक चीज जानते हैं, उनकी राजनीति के बारे में सारी चीज जानते हैं, सारे पहलू से वो वाकिफ हैं, अब वही पहलू जब बीजेपी में शामिल हो जाते हैं तो कहीं ना कहीं बीजेपी को इससे बहुत ज्यादा फायदा मिलेगा।
बिल्कुल बिल्कुल जी बिल्कुल, दूर से देखें तो घाटा नजर आता है, लेकिन इस चीज से भी इंकार नहीं कर सकते प्रद्युम्न कि ममता बनर्जी उन ताकतवर नेताओं में से आती हैं, उन महिला ताकतवर नेताओं में से आती हैं जहां सोनिया गांधी खड़ी हैं, जहां मायावती जी खड़ी हैं और वहां पर खड़ी होती हैं ममता बनर्जी।
हम्म।
ममता बनर्जी बहुत ताकतवर नेता हैं। जिस तरीके से उन्होंने पश्चिम बंगाल से लेफ्ट को जो खत्म सा कर दिया है, उसमें ममता बनर्जी का सबसे बड़ा रोल रहा है।
हम्म। बिल्कुल।
ऐसे में बीजेपी, क्योंकि बीजेपी पहले वहां पर बंगाल में बीजेपी का इतना ग्रास रूट लेवल पे काम नहीं था, लेकिन अब बीजेपी जिस तरीके से लोकसभा चुनाव में पहली बार जो एक विशाल काय जो एक तरीके से निकलकर सामने आई, उसके बाद उम्मीदें बढ़ गई और उसके बाद कहीं ना कहीं टीएमसी खेमे में डर बढ़ गया।
हम्म।
अब बीजेपी जो है एंट्री ले चुकी है, वेस्ट बंगाल चुनाव में विपक्ष का बड़ा चेहरा है।
हम्म।
एंट्री लेने के बाद ममता बनर्जी की भी मुश्किलें बढ़ गई हैं, क्योंकि पहली बार ऐसा हो रहा है कि इतना बड़ा विपक्ष उनके सामने खड़ा है कि और बीजेपी से बड़ा विपक्ष मुझे नहीं लगता देश में कहीं हो सकता है, क्योंकि वो तो हर जगह खुद ही पक्ष में है।
हम्म। बिल्कुल।
तो जहां वो विपक्ष में है तो मतलब यहां पर लड़ाई बहुत दिलचस्प होने वाली है।
हम्म।
लड़ाई दिलचस्प होने वाली है, उसके लिए पूरी की पूरी रणभेरी भी तैयार हो चुकी है। रणभेरी तैयार है, लड़ाई दिलचस्प होने वाली है।
हम्म।
लेकिन आज हम बात इस पर एक और चीज पर करेंगे जो बहुत असरदार है और जो जरूर करनी चाहिए, वो बात है हिंसा की।
हम्म।
क्योंकि बंगाल चुनाव और हिंसा ये दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू लगते हैं। क्योंकि जितनी हिंसा की खबरें हम पहले बिहार से देखते थे, अस्सी नब्बे के दशक में जो बिहार से खबरें आती थी, वो खबरें आज भी इतने मॉडर्न एज में, जब इतना ज्यादा टेक्नोलॉजी एडवांस हो चुकी है, मॉडर्न हो चुकी है, जब तमाम चीजें आगे बढ़ चुकी हैं, आज भी वहां हिंसा होती है।
हम्म।
और हिंसा इस लेवल की होती है कि बीजेपी नेताओं को सरेआम गोली मार दी, बीजेपी नेताओं ने टीएमसी नेताओं को सरेआम गोली मार दी, बूथ से बाहर निकलने के बाद किसी की हत्या हो जाती है। और ऐसी तमाम चीजों को देखते हुए निर्वाचन आयोग सुनील अरोड़ा जी फैसला दिया।
हम्म।
उन्होंने कहा है कि इस बार बूथ की संख्या बढ़ा दी जाएगी, लाख के ऊपर जाएगी बूथ की संख्या, और बूथों की संख्या लाख के ऊपर जाएगी।
बिल्कुल।
और इसके साथ एक बहुत दिलचस्प बात कही उन्होंने प्रद्युम्न, उन्होंने बताया कि जितने भी बूथ सेंटर्स होंगे जहां पर वोट डाले जाएंगे वो सब ग्राउंड फ्लोर पर रखे जाएंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसके पीछे वजह क्या हो सकती है वो डायरेक्ट डायरेक्ट तो क्लियर नहीं है, लेकिन हाँ शायद दिव्यांगों को लेकर इस तरीके का उन्होंने फैसला लिया होगा।
हम्म। बिल्कुल, जिस तरीके से आपने बताया कि दिव्यांगों को लेकर इस तरीके के फैसले लिए गए हैं, बूथों की संख्या बढ़ाई गई है, क्योंकि जिस तरीके से आप बता रहे हैं बिल्कुल आप सही जिक्र कर रहे हैं कि अब bengal की जो स्थिति हो चुकी है वो काफ़ी भयावह है। दरअसल चुनाव के वक्त इस तरीके की असमंजस हो जाती है, इस तरीके का माहौल वहां पर पैदा हो जाता है या करवाया जाता है, ये तो अभी साफ नहीं हो पाता, लेकिन खुलेआम हत्या कर दी जाती है, बीजेपी कार्यकर्ताओं की हत्या हो जाती है और टीएमसी के नेताओं में आपस में भिड़ंत हो जाती है। तो ऐसे में बूथों की संख्या जब बढ़ जाएगी तो लोग तितर बितर हो जाएंगे, बट जाएंगे, तो ऐसे में काफी मदद भी मिलेगी। लेकिन सबसे बड़ा सवाल तो आखिरकार अब भी यही बना रहता है कि बीजेपी पूरी कोशिश कर रही है, लेकिन ममता बनर्जी भी पीछे नहीं हटेंगी काविंद्र, क्योंकि काफी दिग्गज नेता वो भी है।
बिल्कुल
ऐसे में अगर ममता बनर्जी की वहां पर हार हो जाती है तो आप ये सोचिए कि उनके ज़मीर को चोट पहुंचेगी, क्योंकि जितने इतने लंबे समय से वो वहां पर राजनीति कर रही हैं, अब ऐसे में बीजेपी वहां पर जाती है और अगर जीत दर्ज करा लेती है तो कहीं ना कहीं उनको नुकसान तो हो ही रहा है ममता बनर्जी को, लेकिन उनके जमीन पर भी ये चोट पहुंचेगी कि मेरे घर में आके मुझे ही हराया। लेकिन सबसे बड़ी बात तो ये हो जाती है कि जब आप खुद एक शासन में हो जाते हैं तो ऐसे में जो आपके लोग होते हैं अगर वो आपसे खुश नहीं है तो कहीं ना कहीं एक समय एक ऐसा आ जाता है कि जब वो लोग आपको छोड़ के चले जाते हैं। वो ये ममता बनर्जी के संग हो रहा है। ये बात मैं फिर से इसलिए रिपीट कर रहा हूं क्योंकि ये बात जरूरी हो जाती है जानना और बताना। ममता बनर्जी को काफी नुकसान इसलिए हो रहा है कि उनके वन मंत्री से लेकर काफी ऐसे बड़े-बड़े मंत्री हैं जो इस्तीफा देके जा रहे हैं और बीजेपी में शामिल हो रहे हैं। तो कहीं ना कहीं आने वाले समय में अभी चुनाव में थोड़ा वक्त बाकी है, तो ऐसा हो सकता है कि कई ऐसे टीएमसी से और ऐसे नेता आ जाएं जो वहां पर पार्टी छोड़ें और बीजेपी में शामिल हो जाएं। तो आप ये समझिए कि 60% तो उनको यहीं से घाटा हो गया और हारने की उम्मीद इसलिए उनकी ज्यादा बढ़ गई। बीजेपी की खुशी की बात ये हो गई कि जब उनके लोग ही उनको छोड़ के हमारी तरफ आ रहे हैं तो कहीं ना कहीं फायदा इसमें हो जाता है। लेकिन अब यह जरूर वक्त बताएगा कि वक्त क्या चाहता है, क्योंकि जिस तरीके से वक्त ने अपने पहलू दिखाए हैं ऐसे में अब ममता बनर्जी का सफाया होता हुआ दिख रहा है bengal से। लेकिन ये राजनीति है, इसमें स्पष्ट तौर से कुछ नहीं कहा जा सकता है कि आगे आने वाले समय में बीजेपी किस तरीके से अपना पासा फेंकती है।
जी बिल्कुल प्रद्युम्न, मुकाबला हल्का नहीं है। मुकाबला हल्का कैसे होता है?
हम्म।
जब उत्तर प्रदेश में बीजेपी वर्सेस कांग्रेस की बात होती है वहां मुकाबला हल्का होता है, लेकिन west Bengal में मुकाबला बहुत दिलचस्प होने वाला है, क्योंकि एक तरफ ममता बनर्जी हैं, दूसरी तरफ बीजेपी है, और यहां पर बीजेपी के बड़े नेता अमित शाह ने वहां पर एंट्री ले ली है।
हम्म। हम्म।
यहां पर मैं बीजेपी के बड़े नेता का जिक्र इसलिए कर रहा हूं क्योंकि वो पार्टी का काम कर रहे हैं, देश के वो गृह मंत्री हैं, लेकिन बीजेपी के बड़े नेता जब से अमित शाह ने वहां पर एंट्री ली, जिस तरीके से लोगों के बीच जाकर खाना खाया, हालांकि ये तो रिवायत सी है कि किसी भी जगह पर चुनाव होते हैं तो ये खाना खाने की जैसे प्रथा चल चुकी है कि वहां पर उस गरीब के यहाँ जाकर खाना खाना, उस गरीब के यहाँ जाकर खाना खाना, इस तरीके की तस्वीरें एक नहीं दो नहीं हर जगह से आती हैं।
हम्म। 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 बिल्कुल।
राहुल गांधी की बात करें या फिर बीजेपी के भी कई बड़े नेताओं की बात करें, हर कोई खाना खाने चला जाता है और खाना खाने से उनको लगता है कि वोटर खिंच के आता है।
हम्म।
तो ये बताइए, पेट से जो बोलते हैं दिल का जो कनेक्शन है वो पेट से होता है, तो वोट से भी कनेक्शन है क्या?
हम्म। बिल्कुल, जिस तरीके से आपने जिक्र किया कि पेट का जो कनेक्शन है वो दिल से होता है, लेकिन अगर आप डॉक्टरी भाषा में समझेंगे तो बिल्कुल हाँ होता है, लेकिन अगर आप इसको राजनीति भाषा में समझना चाहेंगे तो ये कहा जा सकता है कि कहीं ना कहीं फायदा तो मिलता ही है, क्योंकि जब भी इस तरीके की चीज़ें की जाती हैं और जाया जाता है, ज़मीन पर बैठ के खाना खाया जाता है, क्योंकि ये बड़ी ही एक आमतौर पर बात हो जाती है कि जब आप किसी के यहाँ जाते हैं, उसके संग मिलते जुलते हैं, उसके संग खाना खाते हैं, तो एक आपसी प्रेम बढ़ता है और अपने आप ये तो राजनीति है, इसमें तो साफ तौर पर प्रेम बढ़ाने की बात होती है जब भी आपको वोट मिलेंगे। तो ऐसे में लोगों को अपनी तरफ किया जाता है, उनसे बातचीत की जाती है, उनकी परेशानी समझी जाती है, उनको वादा किया जाता है।
बिल्कुल
लेकिन सबसे महत्वपूर्ण ये हो जाता है कि वादे तो किए जाते हैं, निभाए कितने जाते हैं।
बिल्कुल, बहुत सही बात की आपने। वादे किए जाते हैं, निभाए जाते हैं, प्यार दिखाया जाता है, जताया जाता है, किया कितना जाता है ये बहुत जरूरी है।
हम्म।
जब खाना खाते हैं हमारे बड़े नेता तो वहां पर जो मौजूद लोग होते हैं उनके लिए उनका सबसे बड़ा दिन होता है, पर्व सा हो जाता है उनके लिए, एक फेस्टिवल सा हो जाता है, क्योंकि इतने बड़े नेता को खुद सर्व करना, खुद उनको डिनर खिलाना, ये तमाम चीजें देना, ये बहुत बड़ी बात है।
जी। बिल्कुल। हम्म।
लेकिन वही नेता जब चुनाव जीत जाते हैं तब उनकी थाली में वापस खाना है कि नहीं है, मेरे ख्याल से तो आज तक किसी पार्टी ने इतना गौर किया नहीं होगा, ध्यान दिया नहीं होगा।
हम्म। बिल्कुल।
मैंने कभी ऐसा नहीं सुना प्रद्युम्न कि चुनाव जीत जाने के बाद कोई नेता घर जाकर फिर गरीब के खाना खाता हो।
हम्म।
तो ये जो खाना खाने वाला जो रिवाज है ये चुनाव से पहले है, चुनाव के बाद नहीं है। ये कितना बड़ा राजनीतिक एक, इसको क्या बोलेंगे?
हम्म। बिल्कुल, जिस तरीके से आपने बताया, ऐसे में आप सही कह रहे हैं कि चुनाव जीतने के बाद खाना खाने कोई नहीं जाता, शायद व्यस्त हो जाते हैं इसलिए जाना मुश्किल हो पा हो पाता होगा, ये तो वो अच्छे से जानते हैं बेहतर तरीके से। लेकिन इसमें एक सबसे बड़ा सवाल कावेंद्र ये भी उठता है, चलिए ये तो खाने का मुद्दा रहा, वोट का मुद्दा रहा, लेकिन अगर हम उत्तर प्रदेश के चुनाव की बात करते हैं तो यहाँ पर राम मंदिर जैसे मुद्दे उठाए जाते हैं और और भी मुद्दे यहाँ पर लाए जाते हैं जिन पर यहाँ पर राजनीति होती है, चाहे विपक्ष करता है या पक्ष करता है। लेकिन अगर हम बात करते हैं bengal की, तो ऐसे में सुभाष चंद्र बोस को लेकर बीजेपी उतरी है मैदान में, तो कहीं ना कहीं फायदा उसको मिल सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल, विक्टोरिया टावर का नाम भी बदलने की बात की जा रही है। तो यहाँ पर जो नाम बदलने का सिलसिला है वो उत्तर प्रदेश से होता हुआ गुजरात का फल भी बदल दिया गया, उसका भी नाम बदलकर कमलामम रख दिया गया।
हम्म। हम्म।
तो वहां से बदलते हुए अब पहुंचे हैं bengal. bengal में नाम बदलकर रख देंगे सुभाष चंद्र बोस जी के नाम पर।
हम्म।
तो ये जो नाम बदलकर जो राजनीति है इसमें तो माहिर है बीजेपी, खिलाड़ी भी है बीजेपी, लेकिन इससे कोई इंकार नहीं किया जा सकता कि लोगों से कनेक्ट करने में भी बीजेपी बीजेपी से बेहतर इस समय देश में कोई पार्टी नहीं है।
हम्म।
कनेक्ट बहुत बढ़िया करती है, ग्रास रूट पे काम है बीजेपी का, और जिस तरीके से काम दिखता है लोगों के मन में, दिल में अभी भी कहीं ना कहीं बीजेपी बसी हुई है।
हम्म।
हम उत्तर प्रदेश की बात करें, अभी पूरे भारत में एक सर्वे कराया गया, एक संस्था है उसके द्वारा सर्वे कराया गया, तो उसमें यह भी बताया गया कि अभी भी 50% के आसपास जो लोग हैं वो मोदी को पसंद करते हैं, वो मोदी की तरफ देखते हैं, और बाकी जो अन्य पार्टियां हैं उनकी तरफ जाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ऐसे में जब बीजेपी अभी भी इतना बड़ा चेहरा बनी हुई है, इतनी बड़ी पार्टी है, और अब वो bengal में एंट्री ले चुकी है और bengal में बहुत मजबूती दिख रही है उसकी, बहुत मजबूती के साथ अंदर गई है, लोगों से कनेक्ट करना शुरू कर दिया है। अगर बीजेपी ने वहां लोगों से कनेक्शन बैठा लिया तो मुझे नहीं लगता कि बीजेपी को फिर वहां पर कोई रोक पाएगा।
हम्म। बिल्कुल, जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में हम लोगों ने चुनाव देखे हैं और जिस तरीके से आप बता रहे हैं कनेक्ट करने की जो बात है, तो उससे लोग क्या है बातों को समझते हैं, आपकी तरफ आकर्षित हो जाते हैं, वो उम्मीद जता लेते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल
क्योंकि अगर हम bengal की बात करते हैं तो जिस तरीके का वहाँ का क्राइम रेट है, तो ऐसे में लोगों को भी काफ़ी दिक्कत होती होगी।
बिल्कुल
लेकिन अगर बीजेपी सही तरीके से लोगों से अपना कनेक्शन बनाती है, सही तरीके से अपनी बात को रखती है, तो कहीं ना कहीं जो Mamata Banerjee के सपोर्टर हैं वो अब बीजेपी की तरफ आकर्षित होंगे, बीजेपी को वोट करेंगे, तो फायदा जरूर मिल सकता है बीजेपी को। लेकिन ये जरूर समय साफ तौर पर दिखा देगा कि बीजेपी जो तैयारी कर रही है उसका रिजल्ट आखिर कैसा निकल के आता है।
बिल्कुल, रिजल्ट की जो इच्छा है, परीक्षा है, ये तो जारी रहेगी। इंतजार हम लोग भी कर रहे हैं, bengal के लोग भी कर रहे हैं और देश भी कर रहा है, लेकिन क्या होगा आगे का परिणाम वो तो वक्त बताएगा।
हम्म बिल्कुल।
फिलहाल इस चीज़ों पर जितनी बात हो सकती थी उतनी बात हमने की, और देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिएगा News World India. धन्यवाद।